गर्मियों के दिन में ओयली स्किन होना एक आम प्रॉब्लम है। ओयली स्किन होने से स्किन चिपचिपी लगती है और एकने की समस्या भी बढ़ जाती है। मगर आप अपनी स्किन को जादा ओयली होने से रोक सकते हैं। हम आपको बताते हैं कि इसके लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं. आप गर्मियों में अक्सर चहरे की चिपचपाहट हटाने के लिए उसे पानी से बार-बार थोते हैं. लेकिन आप बार-बार चहरा ना धोएं क्योंकि इससे स्किन रफ हो जाती है और इसे ठीक करने के लिए आपके ग्लेंड्स और भी ज़ादा ओयल प्रोड्यूस करते हैं. इसके साथ ही ओईली स्किन वाले लोगों को चहरे को जादा स्क्रब नहीं करना चाहिए. इसे चहरे के पोर्स और खुल जाते हैं जिन में से और ओईल निकलता है. इसलिए स्क्रबिंग को सीमित रखें और अपने डर्मितोलोजिस्ट से इस बारे में बात करें. जब आप कर्मियों में बाहर निकल रहे हैं तो वाटर बेस्ट संस्क्रीन का उप्योग करें. इससे चहरे से ओईल का प्रडक्शन कम होगा और आपका चहरा कम चपचपा रहेगा. ओईली स्किन से निपटने के लिए होम रेमेडीज काफी एफेक्टिव होती हैं. आप इसे भी ट्राइ कर सकते हैं. तो चलिए आपको एक आसान सी होम रेमेडी बताते हैं, जिसका नाम है बनाना हनी फेस पैक्ट. इसे बनाने के लिए एक केला लें और एक चमर शहद. फिर दोनों को अच्छे से फेट लें. इसमें थोड़ा नीम्बू का रस मिलाएं और इसे चहरे पर लगा कर 20 मिनट इंतिजार करें. इसके बाद आप इसे धोलें. शहद हमारी त्वचा के लिए एक एफेक्टिव घरेलू उपाए है, क्योंकि इसमें मौजूद बैक्टीरियल और एंटी सेप्टिक गुण तैलिये त्वचा को फाइदा पहुचाते हैं. अपने चहरे पर शहद की एक पतली परत लगाएं और 10 मिनट बाद गुण-गुने पानी से धोलें. तो ये थे आपके ओली स्किन के लिए कुछ एफेक्टिव सॉल्यूशन्स. ऐसे और वीडियोज देखने के लिए हमारा चैनल Only My Health ज़रूर सब्सक्राइब करें.